okay students तो मैं आपको आपका login id जनेरेट हो चुका है। टो मैं आपको एक बार समझा देता है कि किस प्रकार से आपको इसको आपको अपना login ID श्टार्ट करना है, टो मैं आपको एक बार समझा देता हूं, या आप mobile में भी कर सकते हैं और यह आप चाहें तो अपना कम्जूटर डेस्टॉप में भी कर सकते मोबाइल में आप भी डाउनलोड कर सकते हैं उसके इस बारे में पूरी डीटेल दे दूँगा ठीक है पांच मिनट दस मिनट का वीडियो है तो आप देखेंगे सबसे पहले आप ब्राउजर में जाएंगे ब्राउजर में जाने के बाद आप यह वेब साइट टाइप करेंगे एस्पिरेशन.ai यह कैरियर लॉंचर की वेब साइट है यह website खुल जाएगी आप यहां देख सकते हैं यह आपके सामने इस प्रकार से website खुल जाएगी फिर आप यह sign in का button दबाएंगे यह जो rocket बना हुआ है यह ब्रिश्टू सेक्सेस के दीचे sign in का button है इसको आप बनाएंगे दबाएंगे यहां email id और यहां password पूछेगा email id जिस प्रकार से मैं रीमा की डालता हूँ यहां यह रीमासाहूथ3006.gmail.com यह इसका id है और मैं password डालता हूँ यह id और password आपको whatsapp group में भेज दूँगा यह डालने के बाद यहां आप login करेंगे यहां आप login करेंगे जैसे ही आप login करते हैं तो इस प्रकार से आपका login हो जाएगा ठीक है फिर यह ऐसा करके आएगा तो आप यह बटन दबा के आगे की तरफ बढ़ेंगे ताकि आप यह सारी चीज़े देख लें और फिर उसके बाद launch now launch now दबाएंगे आप तो अप्लोड यूर के वाइसी इमेज और के वाइसी डॉक्यूमेंट्स आ रहा है तो इसके लिए आप ओके दबाएंगे और यहां अप्लोड यूर इमेज चूज़ा फाइल करेंगे चूज़ा फाइल करते के बाद जहां भी आपके फाइल होगी जैसे यह रहा रीमा की पिक यह मैंने डाल दी और यह रीमा का के वाइसी आधार यह मैंने डाल दिया इसको आप समिट कर देंगे क्योंकि आप अभी अगर स्किप भी करेंगे इसको तो बार में डालना पड़ेगा बार बार यह तंग करेगा तो उस्ते अच्छे एक बर आप डाल के matter को close कर दें तो submit दबा देंगे click ok to continue यह आपका जो है यह आपका complete होगे यहाँ पर आप अपने guardian name डाल देंगे मतलख father का नाम डालेंगे और उनका mobile number डाल देंगे उनका mobile number नहीं तो अपने mobile number फिर से डाल देंगे तो मैं यहाँ पर जो रीमा का mobile number है मैं वही डाल देता हूं है ना अच्छा मेरे पास नहीं है अभी तो मैं कुछ भी डाल देता हूं है ना चल जागा आप कुछ भी डाल सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है दस डिजिट कहोना चीए अगर आप औरिजनल लंबर भी डाल देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है वरना कुछ भी डाल सकते हैं दस डिजिट कहोना चीए 11 डिजिट हो गया है एक नंबर कम कर देते हैं इसमें यह सब्मिट कर दिया मैंने ओके अब यह रूल बुक खुला हुआ है इसमें आप नीचे आजाएए है ना I hereby declare that I have read और यहां सब्मिट का बटन दबादें यह आपका complete हो गया यह आपका complete हो गया अब यह जो है आपका यह रीमास टूल किट खुल गया है रीमास लॉट टूल किट ठीक है रीमास लॉट टूल किट भी खुल गया है यहां से आप भी दबाएंगे तो आप भी डाउनलोड हो जाएगा और एप में भी सेम लॉग इन आइडियो पासवर्ट डालके आप मोबाइल में एप भी चला सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात अब मैं आपको यह जो पूरा आपका जो डैशबोर्ड खुल गया है इसको मैं आपको एक बार समझा देता हूं तो यह देखिए यह जो है आपका यह अलग-अलग आपके डबे बने हुए है यह अलग-अलग आपके जोन है फॉर इक्जामपल अगर आप को बात करना है ट धेर सार च्लैटके दिखने लग जाएंगे ठीक है ठीक है ळीशरी ourie आपको पैटन प्र बहुट सारे टेस्ट पहले हैं बहुट सारे टेस्ट हैं धेर सारे टेस्ट है आप इनको दे सकते हैं प्लैपन क्या नांटी Wal टेस्ट हैं आप डेली भीफाफ़ Всем दें complete full length test तो भी test आप complete नहीं कर पाएंगे ठेर सारे test है ठीक है, klat के बहुत सारे new pattern पे हैं तो new pattern वाले klat के ही test दें आप जब आपको test देंगे तो आप देखेंगे test देने का तरीका मैं कोई भी test को खोल के दिखाता हूं आपको जैसे LST Mock 25 2 July को यह test हुआ latest, take test तो आए the computer प्रोवाइट वर्किंग, I am ready to begin, time 120 मिनट यानि दो घंटे का ही है I am ready to begin करेंगे आप यह देखिए पैसे जा गया है उसके हिसाब से प्रश्न है और यह आपकी पूरी computer sheet है sorry answer sheet है जैसे जैसे आप option क्लिक करते जाएंगे और save and next करेंगे उस हिसाब से हरा होते जाएगा यानि आप next question में आ गाए इस प्रकार से इंग्लिश language है उपर देखिए current affairs का section है यह legal reasoning का section है यह logical reasoning का section है और quantitative technique का section है तो सारे section है आपके आप अपने हिसाब से हर section में जा जाके इस test को दे सकते हैं जब और यहां आपका timer चल रहा है जब आप test complete हो जाए तो आप यहां पर save and next करते जाएंगे और आपका यहां पर submit test दबादेंगे submit test दबाने पर आपका पूरा का पूरा paper submit हो जाएगा मैं अभी नहीं दबा रहा हूं इसको बंद कर दे रहा हूं ताकि रीमा फिर से चालू करें तो यहां से चालू हो जाएगा ठीक है बैक जाएंगे यह home दबाने से बैक हो जाता है अब आप देखेंगे यहां topic test है topic test का यह मतलब है कि आपको हर topic का हर topic के बहुत सारे आपको यहां test मिलेंगे बहुत सारे टेस्ट हैं यह देखें लीगल का जैसे legal knowledge है तो legal knowledge का basic advanced test one test two इस प्रकार से बहुत सारे test है छे test हैं आप दे सकते हैं criminal law contract law यह सारे test हैं आप दे सकते हैं ठीक है वैसे English के grammar reading comprehension आप लो यह जो है आपका बहुत important section है इसमें भी आप जाके test दे सकते हैं जो कि आपका topic test है उसी प्रकार से sectional test भी है sectional test भी LR logical reasoning का sectional test ऐसे करके आपको बहुत सारे maths के sectional test यानि यह maths के पूरे maths के portion के test है English के portion test मतलब इसमें English में सब कुछ आ जाएगा RC RC सब कुछ GK के है legal aptitude के है legal knowledge के है इस प्रकार से आपके sectional test को नहीं हुआ है यह तो आपके तीन टाइप के test हो गया है मौक टेस्ट है sectional test एक-एक section के test है topic test particular topic के test है उसको छोड़के इसमें कुछ भी informational videos है वो आपको यहां मिल जाएगा कुछ भी informational videos है वो आपको यहां पर मिल जाएगा जैसे current affairs के हैं यहां पर कुछ कुछ है ना यह आप देख सकते हैं different different type के हैं mock के सारे discussion आपको यहां मिल जाते हैं जो भी mocks हो रहे हैं कुछ mentoring sessions है वो मिल जाते हैं हो सकता है इसमें को और सारे videos और भी हो ठीक है तो आप उसक को देख सकते हैं देखिए जैसे वेदिक mathematics का video है vocabulary का video है यह different different type के videos यहां पर पड़े हुआ है वह आप देख सकते हैं यह आप देख सकते हैं ठीक है यह भी सुविधा आपको है इसमें आपको कुछ नहीं रहेगा मेरे खाल से खाली होगा यह खाली है ठीक है यह बंद कर द zone है बहुत important gk zone जो आपकी मन्थन होती थी जो मन्थन हम आपको प्रिंट आउट देते थे वह यहीं से निकल के आती थी मन्थन आपकी यह मन्थन है है ना मई से मई 2020 onwards यहां पर मन्थन आपको मिल जाएगा ठीक है यह देखिए जून का मन्थन यह सब weekly मन्थन आपकी यहीं पर है वह इसी मन्थन से आएगा यह मन्थन आपको करना बहुत जरूरी है पहले हम आपको प्रिंट आउट देते थे अब हम आपको इसको पूरा login आईडी से बनवा दिया है अब आपको उसको मिलेगा ठीक है बैक करेंगे हम । ठीक है बैक करेंगे और लेगल जोन है इसमें जाके आप लिगल अपडेटस लेगल में क्या क्या हो रहा है उसके बारे में देख सकते हैं यहाँ है तो देखने को मेलेंगे आप आप पर आपकी ई-books हैं वैसे तो बुक्स आपको मिली हुय है इसलिए यहांपर आपको कोई एभूख की नहीं क्योंकि आपको फिजिकल बुक्स मिल गई हैं और यह ग्रामर् सोन है यहां पर ग्रामर के कॉश्चन सेंग्विश के कोश्चन साप कर सकते हैं इंग्लिष के का login ID और password है आप यह बटन दबाके मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं यह देखिए प्ले स्टोर में आ जागा मेरे मोबाइल में इस्टॉल्ड है आप भी अपने मोबाइल में इस्टॉल कर लीजिए और सेम जो login ID पासवर्ड है वह आप डाल के कर सकते हैं आपको कहीं भी कोई दिक्कत आती है तो जिचके नहीं ग्रूप में डालें और बेशक बेजीजक होके मुझसे पूछे ठीक है अभी तक आपका क्ल पूर फाइदा उठाइए और क्लाइट के एक्जाम पे बिल्कुल बहुत अच्छे से तरीके से स्कोर करिए ठीक है तो क्लास 12 के बच्चों के साथ में क्लास 11 वालों का भी मंगा रहा हूं कुछ ही समय में मेरे खिया से 2-3 दिन 4 दिन के अंदर 11 वालों का भी login ID प्रेश्बोर्ड को यह यह आपका बेजीजा की यूज करिया आपको ठीक है और लॉगाउट कर लेते हैं हम यहां से यह लगाउट हो गया ठीक है तो लिंक है aspiration.ai aspiration.link कुछ भी आप यूज कर लीजिए आपका इसमें चलेगा ठीक है धन्यवाद